नमस्कार, आप सभी का स्वागत है YouTube channel Kumar finance पर। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिटर हैं या अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं वीडियो लेके आऊं नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, बजट खत्म होने के बाद मैंने कुछ शेयर सेलेक्ट करके एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था आने वाले टाइम में इन शेयरों के प्राइस में अच्छा खासा हाइक देखने को मिलेगा, क्योंकि इन शेयर्स में बजट से काफी ज्यादा फायदे होने वाले थे। और अगर आप मार्केट को देखें तो आप देखेंगे मैक्सिमम शेयर इसमें से आउट परफॉर्म कर रहे हैं। जितना भी शेयर मैंने उस वीडियो में सेलेक्ट कर रखा था, डायरेक्टली इनडायरेक्टली जिसको मैंने रिकमेंड कर रखा था। इसलिए एक बार फिर से मैं आपको कहना चाहूंगा, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से जाकर जरूर देखें। और अगर आपको कोई शेयर उनमें से पसंद आता है तो इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं कुछ और एडिशनल रिसर्च और Analysis करके। एनीवे, ये तो बात हुई उस वीडियो के बारे में, लेकिन इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के बारे में, इसका स्टॉक Analysis और fundamental analysis हम देखेंगे, क्योंकि देखा जाए तो टाटा मोटर्स पे बहुत ज्यादा कर्ज है और इस शेयर में पिछले कुछ महीनों या दिनों में अच्छा खासा रैली देखने को मिला है। क्या ये मोमेंटम आगे भी बरकरार रहेगा, इसको हम जानने की कोशिश करेंगे। तीन फैक्टर्स के बारे में हम जानेंगे जो टाटा मोटर्स लिमिटेड के बिजनेस और इसके शेयर प्राइस में बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाले हैं। स्क्रैपेज पॉलिसी क्या है जिसका बेनिफिट टाटा मोटर्स को मिल सकता है फ्यूचर में। पिछले कुछ दिनों में ये शेयर जिस रफ्तार से भागा है, क्या ये राइट टाइम है इसमें इन्वेस्ट करने के लिए, इसका फ्यूचर प्राइस रेट क्या हो सकता है और इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट में ये शेयर कितना खरा उतरता है, ये सब जानने के लिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले नजर हम डाल लेते हैं टाटा मोटर्स शेयर के वॉल्यूम Analysis पर। टुडे जो डेटा दिया हुआ है 8 फरवरी 2021 का है। एनएसई और बीएसई मिला के जो टोटल क्वांटिटी ट्रेड हुई है ये करीब 10 करोड़ 80 लाख के आसपास है, लेकिन डिलीवरी का परसेंटेज ये काफी कम देखने को मिल रहा है और ये करीब 13.5% ही निकल कर आ रहा है। इसके पहले वाले ट्रेडिंग डे को भी देखा जाए तो उस दिन भी करीब 11 लाख के आसपास शेयर ट्रेड होता है और डिलीवरी एक बार फिर से 2.75% के आसपास होता है, यानी पुअर डिलीवरी कर सकते हैं। लोग इसमें ट्रेड तो कर रहे हैं लेकिन इसको होल्ड नहीं कर रहे हैं। अगर देखा जाए तो 1 वीक का एवरेज भी निकाला जाए तो यहाँ पर करीब 17.25 करोड़ के आसपास से ट्रेड होता है, लेकिन डिलीवरी का परसेंटेज एक बार फिर से पुअर निकल कर आता है और ये करीब 12% के आसपास आ रहा है। कहने का मतलब है टाटा मोटर्स के शेयर प्राइस में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से बहुत सारे ट्रेडर इस शेयर को ट्रेड करते हुए प्रॉफिट बुक करते जा रहे हैं। टाटा मोटर्स का फंडामेंटल चेक करने के लिए इसके कुछ मेजर एस्पेक्ट को ही हम कवर करेंगे ताकि इस वीडियो का लेंथ बहुत ज्यादा ना हो। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में हम नजर डालेंगे मार्च 2010 से लेके मार्च 2020 तक के डेटा में। सेल्स पर नजर डाला जाए तो मार्च 2010 में इसका 92,519 करोड़ का हुआ करता था, जो करीब 3 गुना से थोड़ा कम बढ़ के 2,61,068 करोड़ के आसपास पहुंच जाता है मार्च 2020 के एनुअल रिपोर्ट के हिसाब से। ओपीएम का परसेंटेज देखा जाए तो ये मात्र 8% है मार्च 2010 के एनुअल रिपोर्ट के हिसाब से, इसमें थोड़ी सी बढ़ोतरी देखने को मिलती है। अगले कुछ सालों में ये 14%, फिर 13% और 15% हो जाता है मार्च 2014 में, और मार्च 2020 के एनुअल रिपोर्ट आते आते ये 7% हो जाता है, जो हम कह सकते हैं ये निगेटिविटी शो कर रहा है इस कंपनी के बिजनेस के बारे में। जनरली ऐसा माना जाता है कि अगर कोई कंपनी टाटा ग्रुप से बिलोंग करती है तो फंडामेंटली स्ट्रांग है और ठीक ठाक प्रॉफिट करती है। लेकिन टाटा मोटर्स के केस को देखा जाए और हम इसके नेट प्रॉफिट पर नजर डालें तो ये 2571 करोड़ रुपया हुआ करता था मार्च 2010 के एनुअल रिपोर्ट के हिसाब से। लेकिन अगर मार्च 2020 के एनुअल रिपोर्ट देखा जाए तो ये कंपनी लॉस बुक करती है और वो करीब 12,071 करोड़ रुपया निकल कर आ रहा है। उसके एक साल पहले 2019 के एनुअल रिपोर्ट में इस कंपनी ने तो बहुत बड़ा लॉस बुक किया था और 28,826 करोड़ रुपया ये निकल कर आया था। उसके पहले के पीरियड को देखा जाए तो कंपनी ने लगातार प्रॉफिट बुक किया है, इसमें फ्लक्चुएशन देखने को मिल रहा है लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी बनी रहती है। अर्निंग पर शेयर को देखा जाए तो ये करीब 9.5 रुपया हुआ करता था मार्च 2010 के रिपोर्ट के हिसाब से। अगले साल इसमें ठीक ठाक बढ़ोतरी देखने को मिलती है और ये 32 रुपया 66 पैसा हो जाता है और फिर से इसमें बढ़ोतरी अगले साल भी कंटिन्यू रहता है जो 47 रुपया 60 पैसा के आसपास हो जाता है। लेकिन लेटेस्ट इसका एनुअल रिपोर्ट देखा जाए मार्च 2020 का या मार्च 2019 का, तो यहाँ पर आपको निगेटिव अर्निंग पर शेयर देखने को मिलता है। 2019 में ये करीब 100 रुपया के आसपास होता है, उसमें थोड़ा सा इंप्रूवमेंट दिखता है और मार्च 2020 के रिपोर्ट के हिसाब से ये करीब 39 रुपया निकल कर आ रहा है। जो डेटा हमने प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में देखा उसका रिफ्लेक्शन आपको कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ में भी देखने को मिलेगा, कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ में भी देखने को मिलेगा और इसके स्टॉक प्राइस CAGR में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि हम जानते हैं पिछले कुछ दिनों में इस शेयर ने अच्छा चला है। लेकिन अगर 2 महीना 3 महीना पहले चले जाए तो ये शेयर मात्र 140 या 150 रुपया के आसपास चल रहा था, जो कि कहीं से भी जस्टिफाइड नहीं लग रहा था इतने बड़े ग्रुप और इतने बड़े कंपनी के बारे में। जब कंपनी का बिजनेस और सेल्स अच्छा ना हो उसका रिटर्न ऑन इक्विटी भी पुअर ही होगा और आप स्क्रीन पर देख सकते हैं वही रिफ्लेक्शन यहाँ पर भी देखने को मिलता है। 3 साल में -2% है, 5 साल में 5% है और 10 साल में 15% है। यानी अगर stock price CAGR, return on equity, compounded profit growth या कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ आप कहीं पर नजर डालें तो ये शेयर इन्वेस्टमेंट के लायक कहीं से नहीं दिखता है। लेकिन जब हम वीडियो को कंक्लूड करेंगे सारे पिक्चर क्लियर हो जाएंगे क्या ये शेयर इन्वेस्ट करने लायक है या नहीं, इसलिए पूरा वीडियो आप ध्यान से देखें। बैलेंस शीट पर नजर डालते हुए अब हम देख लेते हैं इसका रिजर्व्स 7,636 करोड़ हुआ करता था मार्च 2010 के रिपोर्ट के हिसाब से, जो बढ़ के मार्च 2020 में 61,491 करोड़ हो जाता है। बोरोइंग्स जो कि किसी भी कंपनी पर एक कर्ज होता है, ये 35,108 करोड़ रुपया था मार्च 2010 में और 10 साल के बाद ये 1,24,788 करोड़ हो जाता है मार्च 2020 के एनुअल रिपोर्ट के हिसाब से।
अदर लाइबिलिटीज को देखें तो 43,279 करोड़ के आसपास हुआ करता था मार्च 2010 में, और 10 साल बाद ये 1,33,181 करोड़ हो जाता है। यानी बोरोइंग हो या अदर लाइबिलिटी हो, इसमें बेतहाशा वृद्धि देखने को मिल रही है, जिसका इम्पैक्ट इसके प्रॉफिटेबिलिटी पे पड़ रही है। और जैसा कि हमने देखा पिछले 2-3 सालों में इस कंपनी ने लॉस ही बुक किया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न पर नजर डाला जाए तो इसमें प्रोमोटर्स की होल्डिंग को देखा जाए तो ये करीब 36.5% के आसपास हुआ करता था मार्च 2018 में, जो बढ़ के 42.39% हो जाता है दिसंबर 2020 में। इस सेम पीरियड में FIIs की होल्डिंग में डिटोरिएशन देखने को मिलता है और ये करीब 20.25% से घट के 15.5% के आसपास हो जाता है। DIIs की होल्डिंग में भी यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है, जो 17.5% से घट के करीब 12.5% के आसपास हो जा रहा है सेम पीरियड में। पब्लिक जिसमें HNIs और रिटेल इन्वेस्टर आते हैं, उनकी होल्डिंग करीब 5.75% के आसपास हुआ करता था मार्च 2018 में, जो बढ़ के 29.27% हो जाता है दिसंबर 2020 के एनुअल रिपोर्ट के हिसाब से। इस शेयर होल्डिंग पैटर्न में जो दो चीजें निगेटिव निकल कर आ रही है, FIIs हो या DIIs हो, अपना शेयर होल्डिंग कम किया है, लेकिन एक पॉजिटिव चीज ये भी निकल कर आ रही है कि प्रमोटर्स ने अपना होल्डिंग बढ़ाया है। अब तक का डिटेल देखा जाए तो टाटा मोटर्स का फंडामेंटल कमजोर नजर आ रहा है, लेकिन पिछले कुछ महीनों में इस कंपनी में कुछ अच्छी चीजें हुई है जिसका इंपैक्ट इसके क्वार्टर रिजल्ट पर पड़ा है। इसलिए अब हम नजर डाल लेते हैं इसके क्वार्टर रिजल्ट पर। क्वार्टर रिजल्ट पर नजर हम डालेंगे तो इसमें कुछ पॉजिटिव चीजें आपको देखने को मिलेगी। ये डेटा हालांकि मार्च 2018 से लेकर दिसंबर 2020 तक का दिया हुआ है, लेकिन हम पिछले 2-3 क्वार्टर का ही रिजल्ट केवल देखेंगे। अगर जून 2020 का क्वार्टर रिजल्ट आप देखते हैं तो इस कंपनी में सेल्स करीब 31,983 करोड़ का होता है, जो बढ़ के सितंबर 2020 में 53,530 करोड़ होता है और अगले क्वार्टर में 75,654 करोड़ हो जा रहा है। यानी आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत बड़ा जंप देखने को मिल रहा है जून 2020 के क्वार्टर रिजल्ट से कंपेयर किया जाए सितंबर 2020 या दिसंबर 2020 के क्वार्टर को तो। लेकिन अगर आप इसके एक्सपेंसेस को इसके सेल्स से कंपेयर करें तो सेल्स ज्यादा होता है और उस रेशियो में एक्सपेंसेस नहीं बढ़ता है। यानी टाटा मोटर्स का जो मैनेजमेंट है अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया है, जिसका इंपैक्ट इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट पर भी पड़ा है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का परसेंटेज अगर हम देखें तो जून 2020 में मात्र 2% हुआ करता था, उसके पहले वाले क्वार्टर में तो मात्र 1% हुआ करता था मार्च 2020 में। लेकिन यहाँ पर एक अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, 11% सितंबर 2020 में और 16% दिसंबर 2020 में। हालांकि अगर देखा जाए तो मार्च 2020 से सितंबर 2020 का जो टाइम रहा ये कोरोना से बहुत ज्यादा डैमेज रहा और हर बिजनेस इस पीरियड में सफर किया, स्पेशली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हो या कंस्ट्रक्शन सेक्टर हो। लेकिन एक फैक्टर मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूंगा जो पिछले कुछ महीनों में आया था कि टाटा मोटर्स या टाटा ग्रुप का जो मैनेजमेंट है वो अपना कुछ बिजनेस का यूनिट सेल कर रहा है ताकि इस टाटा मोटर्स पे जितने भी कर्ज है, लाइबिलिटी है, उसको कम किया जा सके और ऑलरेडी उस रास्ते पर वो आगे बढ़ रहे हैं।
जिसकी वजह से इस शेयर में पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है और इसका सेल्स हो या ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो उसमें बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अब हम देख लेते हैं टाटा मोटर्स शेयर का इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट कैसा है। उसके लिए मैं आप लोग को टिकर टेप के वेबसाइट पर लेके जाना चाहूंगा, जहां पर पूरा डिटेल हम देखेंगे। टाटा मोटर्स लिमिटेड के शेयर का करंट मार्केट प्राइस 335.95 रुपए है। हो सकता है जब आप ये वीडियो देखें इसमें थोड़ी सी बढ़ोतरी या थोड़ी सी गिरावट देखने को मिले, लेकिन इसके फंडामेंटल सेम रहेंगे और प्रोस्पेक्ट भी सेम रहेगा। इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट पर नजर डाला जाए तो इसका इंट्रिंसिक वैल्यू रेड जोन में है, क्योंकि इसका शेयर प्राइस जो फिलहाल चल रहा है इसके स्वाभाविक वैल्यू से ज्यादा है। रिटर्न्स वर्सेज एफडी रेट्स भी अगर पिछले कुछ सालों का रिकॉर्ड देखा जाए तो ये भी रेड जोन में है, क्योंकि इस शेयर ने पिछले कुछ सालों में एफडी रेट से कम रिटर्न दिया है। डिविडेंड रिटर्न्स भी यहाँ पर रेड जोन में है, क्योंकि टाटा मोटर्स बहुत ज्यादा डिविडेंड नहीं देता है अपने शेयर होल्डर्स को। एंट्री पॉइंट यहाँ पर ग्रीन जोन में है। ये शेयर अभी फिलहाल ओवरबॉट जोन में नहीं है, इसलिए ये ग्रीन जोन में है। ये शेयर ASM या GSM list में नहीं है, इसलिए ये नो रेड फ्लैग्स और ग्रीन जोन में है। पिछले एक महीने का डेटा देखा जाए तो ये शेयर ने अच्छा रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर या ट्रेडर को, जिसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन पर 59% का ग्रोथ देखने को मिला है। पिछले एक साल में भी इस शेयर ने करीब 99% का रिटर्न दिया है। लेकिन अगर नजर डाला जाए 5 साल के डेटा पर तो यहाँ पर बहुत ही खराब रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। ये मात्र 4% के आसपास निकल कर आ रहा है और अगर कोई 5 साल पहले इस शेयर में अपना पैसा इन्वेस्ट किया रहता तो निश्चित ही उसको निराशा हाथ लगी रहती। जनवरी 2000 से इस शेयर प्राइस को कंसिडर किया जाए तो इसने करीब 645% के आसपास रिटर्न दिया है। अपने लाइफ टाइम लो इसने 9.56 रुपये बनाया है और लाइफ टाइम हाई इसने 606 रुपया बनाया है। अगर 336 रुपया को यहाँ तक पहुंचना है तो मुझे अभी भी लग रहा है कि ठीक ठाक समय लगने वाला है, क्योंकि ये शेयर मात्र पिछले कुछ दिनों में अच्छा चला है, लेकिन उसके पहले ये काफी ढुलमुल रहा है और अपने शेयर होल्डर्स को निराश किया है। अब हम जान लेते हैं उन तीन फैक्टर्स के बारे में जो वीडियो के स्टार्ट में मैंने जिक्र किया था, जिसका इंप्लीकेशन टाटा मोटर्स के शेयर में और बिजनेस में पड़ने वाला है। पहला फैक्टर ऑलरेडी मैं शेयर कर चुका हूं कि इस कंपनी ने अपना कर्ज कम करना स्टार्ट कर दिया है, जिसकी वजह से इसका पॉजिटिव इंप्लीकेशन हो रहा है टाटा मोटर्स लिमिटेड के शेयर में। दूसरा फैक्टर है, शायद आपको पता हो, 1.5-2 साल पहले इस कंपनी के मैनेजमेंटशिप में बहुत सारे हलचल चल रहे थे और चेयरमैनशिप को लेकर इसमें केसेज वगैरह भी चल रहे थे, लेकिन वो मामला रिजॉल्व हो गया और फिलहाल अगर देखा जाए तो इसके करंट चेयरमैन है वो TCS से आते हैं और उनका सिंपल सा मोटिव रहता है प्रॉफिट बुक करना, क्योंकि जितना दिन उन्होंने TCS को चलाया TCS अच्छा खासा प्रॉफिट में चला और वही चीजें उनके आदतों में शुमार है और वो चाहते हैं कि पूरा टाटा ग्रुप अच्छा परफॉर्म करे और पूरे टाटा ग्रुप से उनको अच्छा प्रॉफिट मिले, जिसकी वजह से वो हर एक यूनिट, हर एक सेगमेंट, हर डिवीजन पर फोकस कर रहे हैं और क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं ताकि टाटा ग्रुप के जितने भी विंग हैं हर विंग उनका अच्छा परफॉर्म करे और हर विंग से उनको प्रॉफिट मिले। इसको लेकर टाटा ग्रुप के करंट चेयरमैन काफी एग्रेसिव और पॉजिटिव नजर आ रहे हैं और उसका रिजल्ट भी टाटा ग्रुप के हर शेयर या बिजनेस पर देखने को भी मिल रहा है, क्योंकि अगर आप क्लोजली वॉच कर रहे हैं तो देख सकते हैं टाटा ग्रुप के शेयर जितना पिछले कुछ महीनों में भागे हैं शायद हिस्ट्री में कभी इतना नहीं भागे। तीसरा फैक्टर है व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी, जो लास्ट बजट में अनाउंस किया गया। हालांकि इसका रूपरेखा और पूरा गाइडलाइन अभी नहीं आया है, लेकिन व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी से फ्यूचर में टाटा मोटर्स को बहुत बड़ा बेनिफिट मिल सकता है और ऐसा माना जा रहा है कि अगर व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी अच्छी बनती है तो इसका इम्प्लीकेशन ऑटो सेक्टर के लिए काफी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि ऑटो सेक्टर का बिजनेस 30 से 35% बढ़ जाएगा इस स्क्रैपेज पॉलिसी को इम्प्लीमेंट होने के बाद। व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी को अगर डिफाइन किया जाए तो हर कमर्शियल व्हीकल का लाइफ 15 साल सेट होने वाला है और 15 साल के बाद उस व्हीकल को या तो आपको स्क्रैप में सेल करना होगा जिस कंपनी से आपने खरीदा है, और उसके अगेंस्ट में आपको कुछ रिवॉर्ड मिल सकता है, कुछ बोनस मिल सकता है और साथ ही जो बेनिफिट आपको मिलने वाला है नए व्हीकल में उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी का सबसे ज्यादा बेनिफिट कमर्शियल व्हीकल मैन्युफैक्चरर को ही क्यों होने वाला है, ये डिटेल हम अगले वीडियो में जानेंगे, क्योंकि उस वीडियो में भी एक कमर्शियल व्हीकल सेक्टर से आने वाली कंपनी का फंडामेंटल और स्टॉक एनालिसिस देखेंगे। चूंकि Tata Motors commercial vehicle manufacturing sector में एक बहुत बड़ा प्लेयर है, इसलिए टाटा मोटर्स को भी बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है इससे, जिसकी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि इस शेयर प्राइस में इसका भी योगदान हो रहा है और ये शेयर प्राइस भागे जा रहा है। अब सवाल ये उठता है क्या ये राइट टाइम है टाटा मोटर्स के शेयर में इन्वेस्ट करने के लिए? मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा अगर आप चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसका फ्यूचर अच्छा लग रहा है, लेकिन शायद आपको संभल कर चलने की जरूरत है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में देखा जाए तो इस शेयर ने अच्छा खासा रिटर्न दे चुका है। हो सकता है आने वाले शॉर्ट टाइम में इसमें थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले और इसके शेयर प्राइस में थोड़ा बहुत गिरावट देखा जाए, लेकिन अगर आपका व्यू लॉन्ग टर्म है तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। और मुझे ऐसा लगता है आने वाले एक साल में इस शेयर का प्राइस करीब 450 से लेके 500 के रेंज में पहुंच सकता है। इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं ये डिटेल आपको पसंद आया होगा। फिर भी मैं कहना चाहूंगा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।